हेलो एवरीवन वेलकम टू ओनलाइन माई बिगेस्ट क्लासे दोस्तो आज हिस्ट्री की सिक्स क्लास है आज की क्लास में मैं आपके लिए मौर काल से संबंधित मोस्ट इंपोर्टेंट 43 कोशन्स लेकर आई हूं तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं कोशन नंबर 1 चाळक के का अन्य नाम था अन्य मतलब दूसरा चाळक के का दूसरा नाम विष्णू गुप्त था Q2. निम्नांकित में से किसकी तुलना मैकिया वेली के प्रिंस से की जाती है इसका राइट अंसर हो जाएगा option नमबर B कौटिल के अर्थ सास्र से की जाती है Q3. वह शाशक कौन था जिसने राज सिंगासन पर बैठने के लिए अपने बड़े भाई सुसीम की हत्या की थी इसका राइट अंसर हो जाएगा option नमबर A अशोक ने की थी Q4. निम्न लिखीत में समराट अशोक की वह पत्नी कौन थी जिसने उसको प्रभावित किया था इसका राइट अंसर हो जाएगा option नमबर D कारुआ की Q5. अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एक रूपता से किस प्राकरत का प्रयोग किया है इसका राइट अंसर हो जाएगा option नमबर A अर्द मागधी का प्रयोग किया है Q6. बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहां भेजा था इसका राइट अंसर हो जाएगा option नमबर B तच्छ शिला में भेजा था Q7. निम्न लिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवान पियादशी भी था इसका राइट अंसर हो जाएगा option नमबर A Q8. निम्न लिखित में से प्राचीनतम राजवंश कौन सा है इसका राइट अंसर हो जाएगा option नमबर A Q9. कोटिल या चाड़क किसका प्रधान मंत्री था इसका राइट अंसर हो जाएगा option नमबर B Q10. कलिंग विजय के उपरांत अशोक महान ने निम्न लिखित किस धर्म को अंगीकार कर लिया था इसका राइट अंसर हो जाएगा option नमबर B बौध ने अंगीकार कर लिया था Q11. चंद्र गुप्त के शार्षन विस्तार में किसने मुख्य रूप से मदद की थी इसका राइट अंसर हो जाएगा option नमबर C चाड़क के ने की थी Q12. साची किस कला वा मूर्त कला का निरूपन करता है इसका राइट अंसर हो जाएगा option नमबर B Q13. प्राचीन भारत का वह प्रशिद शाशक जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाया था इसका राइट अंसर हो जाएगा option नमबर A चंद्रगुप्त मौर ने अपनाया था Q14. मौर सामराज की इस थापना किसने की इसका राइट अंसर हो जाएगा option नमबर B चंद्रगुप्त मौर ने की Q15. मौर सामराज में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या है Q15. मौर सामराज में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number A. पड़ Q16. निमनांकित में से कौन मौर वन्ष का शाशक नहीं है? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number A. अजाद शत्र नहीं है Q17. निमन लिखित में से अशोक का उत्राधिकारी कौन था? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number A. कुनाल था Q18. मुद्रा राच्छस का लेखक निमन में से कौन है? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number B. विशाक दत्त है Q19. विशाक दत्त के प्राचीन भारतिय नाटक मुद्रा राच्छस की विशय वस्तु है? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number D. Q20. मालवा, गुजरात एवं महाराष्ट किस साशक ने पहली बार जीते? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number D. चंद्र गुप्त मौर ने जीते? Q21. किसने सहिश्णता, उदारता और करुणा के त्रिविद आधार पर राजवन्ष की इस्थापना की? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number A. अशोक ने की Q22. निम्न लिखित किस शहर में अशोक के शिला लेक नहीं है? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number C. पाटल पुत्र Q23. अर्थ सास्र का लेखक समकालीन था? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number B. चंद्रगुप्त का Q24. नंद वन्ष के पश्रात मगज पर किस राजवन्ष ने शाशन किया? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number A. Q25. मौर काल में शिच्छा का सर्वाधिक प्रसिद केंद्र था? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number C. Q26. मेघस्त नीज की पुस्तक का नाम क्या है? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number D. Q27. मेघस्त नीज की पुस्तक का नाम इंडिका था? Q27. जिसके ग्रंथ में चंद गुरुप्त मौर का विशिष्ट रूप से वाणन हुआ है? वा है. इसका राइट अंसर हो जाएगा option number C. Q28. वा हस्रोत जिसमें पाटिल पुत्र के प्रशाशन का वाणन उपलब्द है? वा है. इसका राइट अंसर हो जाएगा option number C. वा हिंडिका है. Q29. अशोक के शिला लेखों में प्रयुक्त भासा है? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number B. Q30. निम्ण लिखित में किस मौर राजा ने दक्कन की विजए प्राप्त की थी? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number B. चंद्रगुप्त ने की थी. Q31. मेघस्त नीज ने भारती समाज को कितनी स्रेणियों में विभाजित किया? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number D. साथ स्रेणियों में विभाजित किया? Q32. कौटिल के अर्थ सास्र में किस पहलू पर प्रकास डाला गया है? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number B. Q33. राज नीटिक नीटियों पर प्रकास डाला गया है? Q33. निम्न में से कौन सा छेत्र अशोक के सामराज में समलित नहीं था? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number C. स्री लंका समलित नहीं था? Q34. पाटिल पुत्र को किस शाशक ने सरोब्रथम अपनी राजधानी बनाई? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number A. चंद्र गुप्त मौर ने अपनी राजधानी बनाई? Q35. पाटिल पुत्र में इस्थित चंद्र गुप्त का महल मुख्यता बना था? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number C. लकडी का बना था? Q36. बराबर जहानाबाद जिला की गुफाओं का उपयोग किसने आसरे ग्रह के रूप में किया? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number A. आज इवी को ने? Q37. किस अभिलेक से यह साबित होता है कि चंद्र गुप्त का प्रभाव पश्यम भारत तक फैला हुआ था? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number C. रुद्र दमन का जूनागर अभिलेक Q38. केवल वह इस्थम्ब जिसमें अशोक ने स्वयम को मगद का समराट बताया है? इसका राइट अंसर हो जाएगा option number D. भाबरू इस्तंब Q39. सूची फर्स्ट को सूची सेकेंड से सुमेलित कीजिए तथा सूचीयों के नीचे दिये गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए सूची फर्स्ट option number A. चंद्र गुप्त चंद्र गुप्त को मैच करना है सैंड्रो कोट से option number B. बिंदुसार बिंदुसार को मैच करना है option number D. आमित्र घात से option number C. अशोक अशोक को मैच करना है पिये दस्सी से option number D. चाड़क चाड़क को मैच करना है विश्नु गुप्त से इसका right answer हो जाएगा option number C Question number 40 प्रथम भारती सामराज इस्थापित किया गया इसका right answer हो जाएगा option number C चंद्रगुप्त मौर द्वारा इस्थापित किया गया Question number 41 उत्रांचल में अशोक का एक शिला लेख इस्तित है इसका right answer हो जाएगा option number B कालसी में इस्तित है Question number 42 साची का इस्तूप किस ने बनवाया इसका right answer हो जाएगा option number A साची का इस्तूप अशोक ने बनवाया Question number 43 अशोक के शिला लेखों को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था इसका right answer हो जाएगा option number D Gems प्रिंसेप था दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक को शेर करना ना भूले दोस्तों आज की क्लास में आपनी जितने भी Question सही किये हैं वो हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा अब आपसे नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं Thank you so much Have a nice day